असम के गृह सचिव Shiladitya चेतिया ने खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली है। कल ही ये घटना घटी है। गुवाहाटी में आईपीएस अधिकारी Shiladitya चेतिया ने अस्पताल के उस आईसीयू में खुद को गोली मार ली जहां उनकी पत्नी लंबे समय से भर्ती थी। वो ब्रेन ट्यूमर से जूझ रही थी। गुवाहाटी के उसी अस्पताल में इलाज चल रहा था। अपनी पत्नी को देखने के लगातार उनके पास मौजूद रहते थे Shiladitya चेतिया। एक एक पल उनके साथ गुजारते थे और इन दिनों पत्नी की बीमारी की वजह से वो काफी तनाव में थे। अचानक मंगलवार को उनकी पत्नी ने दम तोड़ दिया। उस वक्त आईपीएस अधिकारी Shiladitya चेतिया मौके पर ही मौजूद थे। पत्नी के निधन पर उन्हें ऐसा सदमा लगा कि उन्होंने आईसीयू में खुद को गोली मार ली। इस घटना की जानकारी असम के डीजीपी ने खुद सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरिए दी और घटना पर शोक व्यक्त किया। आईपीएस अधिकारी के इस कदम से हर कोई हैरान है, परिजन सदमे में है। उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा है कि पल भर में दो जानें चली गई। 2009 बैच के आईपीएस अधिकारी Shiladitya चेतिया अब नहीं रहे। घर वालों को इस खबर पर यकीन नहीं हो पा रहा है। और प्लेटफॉर्म एक्स पर डीजीपी का ये पोस्ट, असम के डीजीपी जीपी सिंह ने लिखा कि घटनाओं का ये दुर्भाग्यपूर्ण मोड़ है। असम के गृह सचिव Shiladitya चेतिया ने अपनी जान दे दी। वो 2009 बैच के आईपीएस अधिकारी थी। उन्होंने ये कदम अपनी पत्नी की मृत्यु के कुछ ही मिनट बाद उठाया, जो लंबे समय से बीमार थी। डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। समस्त Assam Police परिवार गहरे शोक में है। पत्नी की मौत से दुखी आईपीएस ने ये कदम उठाया, अपना भी जीवन समाप्त कर लिया। पत्नी की मौत के चंद मिनट बाद ही इस आईपीएस अधिकारी ने खुद का जीवन भी अंत कर लिया। तो असम की यह घटना है जहां पर पत्नी से डीजीपी का ऐसा लगाव था कि पत्नी की मौत हुई तो खुद को ही गोली मार ली।